दोस्तों, आज पूरे अंठावन साल हो चुके हैं शिक्षक दिवस को मनाया जाता आ रहा है। यानी आज ही के दिन 5 सितंबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में शिक्षक दिवस प्रारंभ हुआ था। कैसे प्रारंभ हुआ था, आइए जानते हैं। जब डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को बोला गया उनके शिष्यों और दोस्तों ने कि हम आपका जन्मदिवस मनाना चाहते हैं, तब डॉक्टर सर्वपल्ली कृष्णन जी ने बोला कि आप मेरे जन्मदिवस अलग से मनाने के बजाय अगर आप इसे शिक्षक दिवस के रूप में मनाएंगे तो मैं ज़्यादा गर्व महसूस करूंगा। तब उनके दोस्तों ने ऐसा ही किया और उनके शिष्यों ने भी ऐसा ही किया और तभी से 5 सितंबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी से लगातार प्रत्येक वर्ष पूरे भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया आता रहा है। आज 2020 में अंठावन वर्ष हो चुके हैं पूरे शिक्षक दिवस के। तो दोस्तों, आज ही के दिन यानी 5 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठासी सॉरी अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म हुआ था तमिलनाडु में। दोस्तों, उसके बाद बता दें कि तमिलनाडु में जन्म हुआ, उसके बाद उन्होंने शिक्षा अपनी वहीं पे पूरी की। फिर भारतीय राजनीति में इन्होंने अपना 10 साल काम किया। पहले भारत के सर्वप्रथम उपराष्ट्रपति पद पर 5 साल काम किए, फिर उसके बाद भारत के राष्ट्रपति पद पर 5 साल अपना काम किए। बता दें कि हमारे शिक्षक जी दार्शनिक, शिक्षाविद तथा समाज संचालक भी थे। इनकी कार्य प्रेरणा को देखकर सभी लोग प्रभावित हुए, जिसके कारण भारत का सबसे सम्मानित पुरस्कार भारत रत्न इन्हें उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में प्रदान किया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। दोस्तों, आज के दिन पूरे भारत में शिक्षक दिवस की लहर दौड़ पड़ी है। सभी कोई अपने शिक्षक के प्रति प्यार को, आभार को प्रकट करते हैं। स्कूलों में कहीं गाने तो कहीं मनोरंजन आदि होते हैं और अपने शिक्षक के प्रति प्रेम भाव को प्रकट करते हैं। मैं भी अपने सभी शिक्षकों को प्रणाम करता हूं और आपके भी सभी शिक्षकों को प्रणाम करता हूं और आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।